Hey guys, तो यार कैसे हो आप सब लोग। Welcome back to my channel anime world Hindi. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं doraemon के एक बहुत ही ज़्यादा डेंजरस एपिसोड में। जी हाँ, आप सब सही सुन रहे हो, ना ही मिस्ट्री ना ही हॉरर, doraemon का एक डेंजरस एपिसोड। पर इस एपिसोड का एंडिंग बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस होता है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन ज़रूर कर देना और इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। तो doraemon सीजन 15 में एक ऐसा एपिसोड आया जिसने हम ऑडियंस को हिला कर रख दिया। इस एपिसोड के अंदर हमें नोबिता का और शिज़ुका का बच्चा दिखाया जाता है। अब इसके बारे में पूरा जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें ये दिखाया जाता है कि doraemon जो एक गलत गैजेट मंगा लेता है गलती से, और उस गलत गैजेट के अंदर भी बहुत सारी गलतियां होती है, यानी वो गैजेट खराब होता है। अब doraemon नोबिता को ये कहता है कि तुम उस गैजेट को बिल्कुल यूज मत करना, मैं काम से बाहर जा रहा हूँ। तो नोबिता के दिमाग में ये चलने लगता है कि doraemon ने मुझे मना किया है तो जरूर कुछ इंटरेस्टिंग होगा, पर उसको ये नहीं लगा था कि कुछ खतरनाक भी हो सकता है। तो नोबिता जो है उस गैजेट को बिना सोचे समझे यूज करने लगता है। अब वो गैजेट ये होता है कि तुम उस गैजेट के अंदर कई सारे चीजों को डाल के तुम किसी का भी एक बच्चा बना सकते हो। वो चाहे मॉन्स्टर हो सकता है, एनिमल हो सकता है, या फिर ह्यूमन भी हो सकता है और एलियन भी हो सकता है। तो नोबिता सबसे पहले ड्रैगन और यूनिकॉर्न बनाने का सोचता है, पर मशीन ने जो आइटम्स दिया था नोबिता को वो काफी ज्यादा मुश्किल था, जो कि नोबिता नहीं कलेक्ट कर पा रहा था। अब नोबिता के दिमाग में एक और आइडिया आता है कि कोई ऐसा चीज जो कि काफी ज्यादा सस्ते में बन जाए। तो वो मशीन नोबिता को एक ऐसे लिस्ट देता है जो कि घर के कुछ सामान से एक बच्चा बनाया जा सकता है। उस सामान के अंदर साबुन, पेंसिल, कील वगैरह वगैरह और भी घर के कई सारे चीजें। अब जो नोबिता को कुछ चीजें कम पड़ रही थी तो वो शिज़ुका से जाके कई सारे पेंसिल्स लेकर आ जाता है और वो नोबिता उन सारे चीजों को मशीन के अंदर डाल के एक बच्चा बना लेता है। और उसी दौरान फ्यूचर डिपार्टमेंट स्टोर से एक आदमी आता है और ये बोलता है कि मुझे ये मशीन ले जाने का ऑर्डर दिया गया था doraemon के थ्रू। पर नोबिता बोलता है doraemon अब इस वक्त यहाँ पर नहीं है, तुम इसे बाद में लेने आओ। और नोबिता इसे देना नहीं चाहता था और वो फ्यूचर डिपार्टमेंट स्टोर वाला बंदा वहाँ से चला जाता है। उसके बाद नोबिता जो है नीचे कमरे में जाके टीवी देखने लगता है और उसी वक्त doraemon आके ये बोलता है, नोबिता कहीं तुमने उस मशीन को यूज तो नहीं किया था? तो नोबिता बोलता है मैंने उस मशीन को यूज नहीं किया। और doraemon बोलता है क्या फ्यूचर डिपार्टमेंट स्टोर से कोई बंदा आया था? तो नोबिता बोलता है हाँ आया था। तो doraemon को लगता है कि वो बंदा उस मशीन को ले गया होगा, पर हकीकत क्या है ये तो आप सब जानते ही होंगे। कुछ देर बाद नोबिता doraemon से पूछता है कि वो गैजेट आखिरकार इतना खतरनाक क्यों है? तो doraemon बोलता है उस गैजेट के अंदर से हम जो भी चीज बनाएंगे वो पूरी दुनिया में राज कर सकता है, वो इतना ज्यादा ताकतवर रहेगा। और यही सब सोच के और सुन के नोबिता घबरा जाता है और doraemon पूछता है आखिर तुम इतना टेंशन में क्यों आ गए। फिर नोबिता बोलता है मैंने उस मशीन को यूज किया और एक बच्चा बना लिया। फिर doraemon जो नोबिता पे काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो नोबिता के कमरे में जाकर देखने लगता है। तो वहां पर एक बहुत ही ज्यादा Creepy दिखने वाला बच्चा बनता है जो कि नोबिता और doraemon को काफी ज्यादा क्यूट लग रहा था। और वो बच्चा बिल्कुल एलियन जैसा दिख रहा था और उसके अंदर टेलीकिनेसिस साइकिंग पावर्स भी होती है। और ये बच्चा लिटरली इतना ज्यादा ताकतवर होता है कि किसी के माइंड को भी रीड कर सकता है और doraemon तक को हरा दिया इसने। और doraemon का कोई भी गैजेट उस पर बिल्कुल भी असर नहीं कर रहा था। और वो बच्चा जैसे ही मशीन से बाहर निकलता है, सबसे पहले तो नोबिता और doraemon को काफी ज्यादा परेशान करता है और पूरे एपिसोड के दौरान तो doraemon को तो काफी ज्यादा पीटता है। और नोबिता बोलता है कि मैं तुम्हारा डैड हूँ तो मेरी बात सुनो। तो उसके बाद जो है वो बच्चा भी नोबिता को डैड बोलने लगता है। उसके बाद थोड़ी देर बाद नोबिता के घर पे शिज़ुका आती है ये पूछने कि तुम आखिरकार मेरे से इतना ज्यादा पेंसिल क्यों लेकर गए। तो नोबिता शिज़ुका को बोलता है कि मैं एक बच्चा बना रहा हूँ। तो इसी बात पे शिज़ुका नोबिता को एक थप्पड़ भी मार देता है। फिर शिज़ुका थोड़ी देर बाद पूछती है कि आखिर ये बच्चा है कौन। फिर नोबिता बोलता है शिज़ुका तुम्हारी मम्मी है क्योंकि मैंने तुम्हें बनाने के लिए शिज़ुका से पेंसिल लिया था। फिर आगे जाके वो बच्चा नोबिता को अपना डैड और शिज़ुका को अपना मॉम समझती है और उन्हें यही कहकर बुलाती है। उसके बाद जो थोड़ी देर बाद जियान और सुनियो भी आ जाते हैं। जियान और सुनियो उस बच्चे का मजाक उड़ाने लगते हैं, जिस वजह से जो है वो बच्चा काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो जियान और सुनियो को भी काफी ज्यादा परेशान करता है। उसके बाद doraemon एक आइडिया लगाता है, स्टॉप वॉच के हेल्प से वो टाइम को रोक के सब कुछ ठीक कर देगा। पर वो जो बच्चा है वो doraemon का माइंड रीड कर लेता है और doraemon को काफी बुरी तरीके से वापस मारता है। उसके कुछ देर बाद जो शिज़ुका उस बच्चे को शांत कर देती है, उसको सुला देती है। फिर doraemon एक और आइडिया लगाता है, वो टाइम कर क्लॉक चिप निकाल के उस बच्चे को वापस से मशीन में डालना चाहता था और वो बच्चा वापस से अपना माइंड रीड करता है, doraemon का माइंड रीड करता है और doraemon को वापस से मारता है हथौड़े से। ऐसा काफी देर तक होने के बाद वो बच्चा बोलता है कि मुझे और भी जानकारी चाहिए और सुनियो जियान ये बोल देता है कि तुम्हें और भी जानकारी किताबों से मिलेगी। तो doraemon सबको लेके एक लाइब्रेरी में घुस जाता है और वो बच्चा इतना ज्यादा होशियार होता है कि वो कुछ ही मिनटों के अंदर पूरे लाइब्रेरी का किताब पढ़ लेता है। और काफी देर तक होने के बाद जो है वो बच्चा थोड़ा सा अच्छा बन जाता है, उतना ज्यादा शैतानी नहीं करता। और वो जो नोबिता और शिज़ुका से ये कहता है कि तुम दोनों मेरे मॉम हो और जियान और सुनियो को ये कहता है कि ये दोनों मेरे नौकर। और वो बच्चा जो है बोलता है कि मैं इस दुनिया से बाहर जाना चाहता हूँ, मैं पूरे यूनिवर्स के बारे में जानना चाहता हूँ और मुझे सबसे महान बनना है। ये कहकर वो बच्चा एक मिस्टीरियस तरीके से गायब हो जाता है। तो एपिसोड तो यहीं पे एंड हो जाता है। एपिसोड तो यहीं पे एंड हो जाता है, पर इसके एंड होने के साथ साथ कई सारी मिस्ट्री भी छोड़ के जाती है। आखिर क्या होगा उस बच्चे का फ्यूचर में? क्या वो अर्थ के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट बन के आएगा फ्यूचर में? फिलहाल तो इसके बारे में हमें कुछ ज्यादा पता नहीं है और एपिसोड के अंदर भी इसके बारे में आगे कुछ दिखाया नहीं गया, जिस वजह से फिलहाल तो मैं ज्यादा कुछ बोल नहीं सकता। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना। और thanks 2K करवाने के लिए। तो मैं मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।